अंतर राश्ट्री महिला दिवस की अपसर पर भाजपा विदायक और प्रदेश उपादेक्ष रामेश्वर शर्मा ने महिलाओं का सम्मान किया। यह सम्मान समहरों उनके शास की आवास स्तेति युवास सदन में अवजित हुआ। यहां उन्होंने विविन शेत्रों में अलग अलग विधाओं में काम कर समाज में नाम रोक्षन करने वाली कई महिलाओं को पुष्पगुच्छ और शौल श्रीफल भेट कर उनका सम्मान किया। और इनके द्वारा देश भर में समाज के लिए किये जा रहे कामों को भी सराहा। पतिवर्ता नारी के रूप में उसका सम्मान और आदर और पूजा होती है। और जब वो अपनी कोक से बेटा और बेटी को जनम देती है तो माता के रूप में वो पूजी जाती है। भारत में नारी तीनों रूप में सूर्जे और बंदनी है और इसलिए आज अंतरराश्टी जगत में जो कुछ भी है नारी तू नाराएनी ये भारत का गोशवाक है। और जहा नारी को सम्मान मिलता है वहीं देउता भी आते हैं। इसलिए भारत में नारी का सम्मान का एक प्रत है सुरू से अनाधिकाल से भारत में नारी का सम्मान किया गया है। और पूरे देश में, दुनिया में कहीं भी चले जाईए, कोई भी देश ऐसा नहीं मिलेगा, जिसकी कोई माता हो, अमेरिका की कोई माता नहीं है, इंगलेंड की भी कोई माता नहीं है, पर हमारे देश की भारत माता है, हमारे देश ही माता की कोक से पैदा हुआ है, हम देश क जो भी एक मा के कोक से पैदा हुए इसलिए इसको भारत देश कहा जाता है और भारत माता की हम पूजा करते हैं तो अंतराश्टी महिला दिवश पर मैं सभी बहनों को हिर्दय से बदाय और शुक्कामनाय देता हूं और उंबीत करता हूं कि समाज इस नारी के सम्मान के लिए अपना सरवस निशावद करें